हाय गाइस, ध्यान दीजिएगा, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जीरो से लेकर नाइन्टी तक की ट्रिग्नोमेट्री में वैल्यूज़, ठीक है। तो आज हम sine theta, cos theta, sec theta, cosec theta और tan थीटा सभी के लिए जीरो से लेकर नाइन्टी तक की वैल्यू निकालना सीख रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जीरो से लेकर फोर तक वन टू थ्री लिख देंगे, ठीक है। जीरो वन टू थ्री और फोर, ठीक। मैक्सिमम नंबर फोर आया, सबको फोर से डिवाइड कर देंगे, ठीक। जैसे ही मैं इन्हें फोर से डिवाइड करता हूँ, जो टर्म कैंसिल हो रही है उन्हें कैंसिल करेंगे। जैसे ये फोर से फोर कैंसिल हुआ वन टाइम, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे टू वन जा टू और टू टू जा फोर कैंसिल हो रहा है। सब पे हम रूट लगा लेंगे दोस्तों। जैसे ही सब पे हम रूट लगाते हैं तो हमें क्या मिलेगा, जो रूट से बाहर हो रहा है उसे रूट से बाहर करना है, जो नहीं होगा उसे नहीं करेंगे। जीरो का तो जीरो होता है, ठीक है। वन बाय वन का स्क्वायर रूट वन होता है, आपको पता है। फोर का square root two, two two जा फोर। वन का स्क्वायर रूट वन होता है, बट टू का स्क्वायर रूट नहीं होता है, तो हम उसको एज इट इज रूट में लिखा रहने देंगे। रूट थ्री को हम बाहर नहीं निकाल सकते हैं रूट से, तो ऐसा रहने देंगे। और फोर का टू होता है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे वन का स्क्वायर रूट वन, तो ये वाली वैल्यू जो हमारी आई, ये आई sin थीटा की। इसका मतलब क्या हुआ कि sin जीरो पे कितना होता है, जीरो होता है। sin थर्टी पे कितना होता है, हाफ, मतलब one by two. Sine forty five पे कितना होता है, वन अपॉन रूट टू। और sin सिक्सटी पे कितना होता है, रूट थ्री बाय टू। इसी sin नाइन्टी पे कितना होता है, मैक्सिमम वन, मतलब sin में मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, वो कितने पे होती है, नाइन्टी डिग्री पे, ठीक है। अब हम इसको आगे देखते हैं। ऐसे ही cos के लिए, cos के लिए हम क्या करेंगे, ये सारी वैल्यू इधर से इस तरफ लिख देंगे, मतलब cos थीटा इक्वल टू, हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे one, root three by two, one by root two, one by two और जीरो। मतलब sin के लिए हम ऐसे गए लेफ्ट टू राइट और cos के लिए हम राइट टू लेफ्ट आ गए, ठीक है। मतलब अब आपको पता हो गया, देखो cos जीरो कितना हो गया है, वन, मतलब cos की जीरो पे वैल्यू आप कहीं भी देखेंगे तो लिख सकते हैं कि भाई उसकी वैल्यू होती है वन, ठीक है। फिर cos थर्टी की value root three by two, जो कि sin किसकी है, सिक्सटी की है। आसानी से याद भी हो जाएगा आपको, जब ये टेबल बनाना आ जाता है तो ये बहुत आसानी से याद हो जाती है। और एक क्वेश्चन हमारा जो फोर मार्क्स फाइव मार्क्स के लिए रहता है टेंथ स्टैंडर्ड पे, वो भी बन जाता है। और कॉम्पिटेटिव में तो वन मार्क्स का क्वेश्चन इससे रिलेटेड आ ही सकता है, तो वो आप कर सकते हो। sin फोर्टी फाइव और टेन फोर्टी फाइव, देखो sin और cos, sin और cos, sin कितना है फोर्टी फाइव डिग्री, cos कितना है फोर्टी फाइव डिग्री, दोनों सेम होते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जहां पे sin मिनिमम होता है वहां cos मैक्सिमम होता है, जहां sin मैक्सिमम होता है वहां cos मिनिमम होता है। अब हमने पढ़ रखा है कि tan थीटा इक्वल्स टू होता है sine theta upon cos theta, tan theta equals to sine theta upon cos theta. तो हम क्या करेंगे, sin के अपॉन में cos को रखेंगे, जीरो के अपॉन में वन मतलब जीरो। ये किसकी वैल्यू हो गई, sin जीरो डिग्री की। यदि हमें टेन थर्टी की वैल्यू निकालना है तो यहाँ पे टू से टू कैंसिल हो जाएगा, आपको मिलेगा वन अपॉन रूट थ्री, मतलब टेन थर्टी की वैल्यू, ये हाइट एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन में बहुत काम की है। तो टेन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री।
Tan forty five पूरी टर्म कैंसिल हो रही है, वन आ जाएगा। यहाँ टू से टू कैंसिल होगा, रूट थ्री बाई वन लिखना है तो वन लिखने की जरूरत नहीं, अपॉन में वन ऑलरेडी दिख जाता है। तो ये हमारा हो जाता है टेन सिक्सटी पे रूट थ्री, और लास्ट में टेन नाइन्टी पे होता है इनफाइनाइट, मतलब हम उसको डिफाइन नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी trigonometry table कंप्लीट कर सकते हैं। और जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में अपने रिलेशंस बताए थे कि साइन का one upon cosec, sine equals to one upon cosec होता है, तो हम इन सबको उल्टा कर देंगे, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर, तो साइन की जो वैल्यूज है वो cos में cosec में कन्वर्ट हो जाएगी, और cos की जो है वो sec में कन्वर्ट हो जाएगी, और टेन की जो है वो cot में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। मतलब साइन का उल्टा क्या होता है, या साइन का उल्टा नहीं वो बोलते हैं हम, तो ऐसा कह सकते हैं कि साइन थीटा इक्वल टू होता है वन अपॉन cosec थीटा, ठीक है। तो जस्ट अपोज कर देंगे कि डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर, मतलब साइन थर्टी आपको पता है कि वन बाय टू है, तो cosec थर्टी कितना हो जाएगा टू बाय वन, ठीक है। ऐसे ही यदि आपको टेन थर्टी पता है कि वन बाय रूट थ्री है, तो cot थर्टी कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू, ठीक, बाई वन, ठीक है, या रूट थ्री लिखेंगे तो भी चल जाएगा। इस तरीके से आप अपनी पूरी टेबल 90 डिग्री तक कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक। आशा करता हूँ कि ये आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही मैथमेटिक्स को ईजिली सीखने के लिए मेरे साथ बने रहिएगा, और मेरे वीडियो यदि आपको कुछ, मेरे वीडियो से यदि आपको कुछ सीखने को मिल रहा है तो उन्हें लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर बिल्कुल करना मत भूलिएगा, ठीक है। Okay, thank you.